नहीं नहीं, जयंत तो भाई हैं मेरे। देखिए, मेरा चौधरी अजीत सिंह जी के साथ मैं बिल्कुल उनको अपने बाप की तरह मानता था और मैंने उनका जीवन भर बेहद सम्मान किया और उनके किसी हुक्म को कभी मैंने टाला नहीं कि चुनाव सहारनपुर से लड़ा जाए। हमने पहले भी इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ लिया। प्राथमिकता हमारी होगी कि हम इंडिया के अंदर रह करके चुनाव लड़ें। बहुत सीधी लेडी है, बहुत ज़्यादा, और कुछ लोग उनको गुमराह कर देते हैं। गुमराही का नतीजा है मेरे ख्याल से कभी उनकी जब समझ में आएगा, कुछ खुद वो चिंतन मंथन करेंगी तो शायद समझ में आए। देखिए, दिक्कत ये हो गई है कि मुसलमान को वोट की तरह इस्तेमाल करते हैं सब लोग। हमसे दरी तो बिछवा लेंगे लेकिन साथ में बैठाने का काम नहीं करना चाहते।
नमस्कार, मैं हूं अनिल भारद्वाज। आज हमारे साथ में बड़े मुस्लिम नेता इमरान मसूद हमारे साथ हैं। अभी इन्होंने 10 तारीख को एक काफ़ी बड़ी सम्मेलन किया था अपने कार्यकर्ताओं का, तो हम आज की शुरुआत वहीं से करते हैं। इमरान जी, आपने 10 तारीख को जो सम्मेलन किया था उसमें आपके जो कार्यकर्ता थे उन्होंने क्या कहा?
देखिए, मैंने 8 तारीख को कैराना लोकसभा पर और 10 तारीख को सहारनपुर लोकसभा पर अपने सब साथियों को बुला करके मशवरा किया है। सबका एक स्वर के अंदर मशवरा था कि चुनाव सहारनपुर से लड़ा जाए। हमने पहले भी इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ लिया। प्राथमिकता हमारी होगी कि हम इंडिया के अंदर रह करके चुनाव लड़ें, लेकिन जब हम चुनाव 2007 में जीते थे तो इंडिपेंडेंट जीते थे। तो चुनाव अगर राजनीति के अंदर है, चुनाव नहीं लड़ेंगे तो क्या करेंगे? तो 2022 की तरह हम गलती नहीं करेंगे कि हम चुनाव छोड़ दें। हम चुनाव निश्चित रूप से लड़ेंगे। जब कार्य, क्योंकि मैंने जब कांग्रेस छोड़ी थी, मैं बिल्कुल छोड़ना नहीं चाहता था कांग्रेस, क्योंकि मेरा राहुल जी और प्रियंका जी ने जिस तरह से मुझे सम्मान दिया, उनका कोई किन लफ्ज़ों में तारीफ़ करूं उसको मैं बयान नहीं कर सकता। मैं छोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन इन्हीं कार्यकर्ताओं के दबाव में मुझे पार्टी छोड़नी पड़ी। मेरा वजूद इन्हीं कार्यकर्ताओं से है, इन्हीं साथियों से है, तो मेरी मजबूरी है, जो ये कहेंगे वो करूँगा। और इन्होंने चुनाव लड़ने का कहा है तो चुनाव लड़ेंगे।
अभी जैसे कि कई पार्टियों से आपकी बात चल रही है, तो अगर कोई पार्टी से बात नहीं बन पाती है तो उस स्थिति में क्या रहेगा?
मैंने कहा ना, हम चुनाव लड़ेंगे, हम चुनाव नहीं छोड़ेंगे। 2022 वाली गलती नहीं दोहराएंगे। अपने साथियों की हम, वोट तो साथियों के पास है ना, ताकत तो साथियों के पास है। जहाँ जहाँ जाता हूँ वोट वहाँ वहाँ चला जाता है पीछे चल करके। वोट में तो मेरे कमी नहीं आई, मेरा वोट तो हमेशा बढ़ जाता है, मेरा वोट घटता नहीं है, हमेशा बढ़ता है। एक 2019 को छोड़ दीजिए, वरना मेरा वोट हमेशा बढ़ा है। तो इसलिए जब हमेशा वोट बढ़ता है, 2019 में एक माहौल बना, उस वक्त हम जिस तरह का माहौल बना वो उस परिप्रेक्ष्य में भी हमें दो लाख दस हज़ार वोट मिला। तो वोट हमारा हमेशा बढ़ता है, हमेशा कभी घटता नहीं। तो इसलिए जब साथियों ने कहा है, और इस बार तो जोश बहुत तेज़ है लोगों का, बहन जी ने जिस तरह से निष्कासन किया, चूँकि हम तो बहुत उम्मीद के साथ गए थे, हम तो उस मिशन मूवमेंट को मजबूत करने गए थे जिस मिशन मूवमेंट की बात बहन जी ने हमसे की थी, और दलितों की, शोषितों की, वंचितों की लड़ाई लड़ने के लिए गए थे। और मैंने मंच पर भी कहा और फिर कह रहा हूँ कि जो मैंने वादा बहन जी से किया था कि मैं इस लड़ाई को जीवन भर लड़ूंगा और दलितों के लिए अपने प्राणों की बाजी लगाकर भी काम करूंगा, मैं निश्चित रूप से इस वादे को निभाऊंगा। मैं किसी भी पार्टी में रहूं, कहीं भी रहूं।
अभी जैसे बात आपने बहन जी की की, तो बहन जी से शुरुआत करते हैं कि जैसे घोसी का चुनाव हुआ, घोसी के चुनाव में उम्मीद था कि जो दलित वोट है, मायावती का दलित वोट, वो शायद कहीं बीजेपी को ट्रांसफ़र ना हो जाए, लेकिन वहाँ पर बीजेपी वो सारा वोट जो है वो समाजवादी पार्टी के साथ गया। तो क्या ऐसा लगता है कि मायावती से वोट बैंक छिटकता जा रहा है?
देखिए, बहन जी बहुत बड़ी नेता हैं, ये कहना तो बहुत ही हल्का होगा कि बहन जी के बारे में कोई बात की जाए। बहुत बड़ी नेता है, निश्चित रूप से उन्होंने पूरा जीवन लगाया है राजनीति को खड़ा करने में। और अभी कुछ लोग जो उनको पता नहीं, बहन जी को मैं, मेरा अपना व्यक्तिगत अनुभव है कि बहन जी बहुत सीधी लेडी हैं, बहुत ज़्यादा, और कुछ लोग उनको गुमराह कर देते हैं, गुमराही का नतीजा है मेरे ख्याल से कभी उनकी जब समझ में आएगा, कुछ खुद वो चिंतन मंथन करेंगी तो शायद समझ में आए। दलित
कहीं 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 ऐसा नहीं है कि जब तक वो चिंतन मंथन करें तब तक उनका सारा वोट बैंक छिटक के कहीं और चला जाए। 2024 के चुनाव को अगर लेके हम बात करें तो
देखिए, अभी इस बारे में क्योंकि दलित का भी उत्पीड़न उतना ही हुआ है जितना और को हो रहा है, और सबसे ज़्यादा अगर उत्पीड़न के मामले में हम समझें तो दलित का नंबर एक या दो पर ही है। तो दलितों को भारतीय जनता पार्टी के साथ जाना नामुमकिन सा लगता है, वो कभी भाजपा को वोट नहीं देंगे।
उत्तर प्रदेश में मुस्लिम वोट को लेकर भी एक काफ़ी मशक्क़त की जा रही है, कोई कहता हमारे साथ है, कोई कहता हमारे साथ है। आपको क्या लगता है 2024 के चुनाव में मुस्लिम वोट किधर जा रहा है?
देखिए, दिक्कत ये हो गई है कि मुसलमान को वोट की तरह इस्तेमाल करते हैं सब लोग। हमसे दरी तो बिछवा लेंगे लेकिन साथ में बैठाने का काम नहीं करना चाहते। ये बड़ी दिक्कत हो गई कि आपको वोट चाहिए लेकिन लीडरशिप नहीं चाहिए। आपको वोट चाहिए और ऐसे लोगों को आगे बढ़ाओगे जो लोग कल को उनसे सवाल भी ना पूछ सके। तो ये बड़ी दिक्कत हो गई। हमारे साथ भी यही, मैं इसी चीज़ का मैं मारा हुआ हूँ कि मैं बेबाकी के साथ बोलता हूँ, बेबाकी से अपनी बात रखता हूँ, और मुझे कभी जीत मिले ना मिले लेकिन मुझे जो करना है मैं हमेशा करूँगा कि अपने लोगों की जो आवाज़ है वो बहुत मजबूती के साथ उठा कर रहूँगा।
नहीं, अब 2024 में क्या लगता है कि मुस्लिम वोट किसके साथ रहेगा?
देखिए, मुस्लिम वोट मुझे लगता है कि मुस्लिम वोट इंडिया के साथ चलेगा और उसका बहुत बड़ा कारण कांग्रेस है।
जो पूरे देश में माहौल बन रहा है उसका बहुत बड़ा कारण है कि राहुल जी ने जो यात्रा की और उसके बाद सब लोगों ने मिलकर जो एक गठबंधन बनाया, जो बार बार भाजपा कहती थी विकल्प विकल्प, तो एक मजबूत विकल्प दे दिया, तो मजबूत विकल्प है तो उसी के साथ ही मेरे ख्याल से रहना चाहिए।
अच्छा, जैसे हमने आपके जितनी भी बार आपसे बात की है तो हमेशा राहुल गांधी की आपने बहुत तारीफ़ की है। उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक चेहरा जयंत चौधरी भी हैं, उनके बारे में आप क्या कहेंगे?
नहीं नहीं, जयंत तो भाई हैं मेरे। देखिए, मेरा चौधरी अजीत सिंह जी के साथ मैं बिल्कुल उनको अपने बाप की तरह मानता था और मैंने उनका जीवन भर बेहद सम्मान किया और उनके किसी हुक्म को कभी मैंने टाला नहीं। जयंत भाई निश्चित रूप से बड़े नेता हैं और चौधरी साहब के बेटे हैं, तो मेरे लिए तो बिल्कुल सगे भाई की तरह हैं।
तो क्या ये भी मान के चलें कि इमरान मसूद जयंत चौधरी के साथ ralod ज्वाइन करने वाले हैं?
नहीं, वो उनको देखिए, ralod ज्वाइन करूं या ना करूं, जयंत चौधरी और मेरा रिश्ता तो वैसा ही रहेगा। मैं जहां भी रहूंगा उनका वेल विशर रहूंगा, उनके साथ रहूंगा तो भी वेल विशर रहूंगा, उनसे बाहर रहूंगा तो भी वेल विशर रहूंगा।
नहीं, आप बात घुमा रहे हैं। मैंने कहा कि क्या इमरान मसूद अब ralod ज्वाइन करने जा रहे हैं?
मैंने कहा ना, मैं उनके साथ जाऊं या ना जाऊं ये विषय नहीं है। विषय ये है कि मैं उन उन्हें कैसा उनको पसंद करता हूँ। विषय ये है कि मैं उनको भाई की तरह समझता हूँ कि वो मेरे सगे भाई की तरह है, बस।
तो इस चुनाव में इमरान मसूद का क्या लग रहा है कि मतलब कांग्रेस के साथ जाएंगे या ralod के साथ जाएंगे? क्योंकि समाजवादी पार्टी और अगर बसपा की बात करें तो वहाँ का तो नहीं लगता कि कुछ बन पाएगा, लेकिन अब जैसे ये दो दल बचे हैं तो इसमें किसमें किसके साथ ज़्यादा संभावनाएं लग रही हैं?
राजनीति में देखिए, राजनीति के अंदर मन की अगर बात होती तो मैं कांग्रेस ही ना छोड़ता, तो केवल मन की तो चलती नहीं। मन की बात होती तो मैं कांग्रेस ना छोड़ता। तो अभी सारी चीज़ों के ऊपर गौर और फिक्र कर करके निर्णय लेंगे। सबसे बात हो रही है सबके लिए, हमने कहा हम तो सबके लिए ओपन रखा हुआ है। हम जिस भी पार्टी में होंगे उस पार्टी का एसेट होंगे, उसकी लाइबिलिटी नहीं होंगे। हम उस पार्टी का एसेट होंगे, उसकी लाइबिलिटी बिल्कुल भी नहीं होंगे।
अपने पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जैसे अगर मान लो इनका गठ इंडिया का गठबंधन होता है और उसके अंदर किसी तरह से अपना मायावती भी जुड़ जाती हैं, बसपा भी जुड़ जाती है, तो उस कंडीशन में क्या आपको नहीं लगता कि आपको सहारनपुर से टिकट में ये लोग समस्याएं खड़ी करेंगे और उधर से समाजवादी पार्टी तो ऑलरेडी इंडिया में है, तो नहीं लगता कि वो आपके टिकट के लिए कुछ समस्या खड़ी करेंगे?
अब उनका काम वो करेंगे, अपना काम मैं करूंगा। मैंने कहा मैं चुनाव लड़ूंगा तो मैं चुनाव लड़ूंगा। अब ये तो दम वहाँ जा, आप मुझे क्यों मारना चाहते हो भाई? आप एक मजबूत आवाज़ को, जिसका आप, जिस समाज का आपको वोट चाहिए, उसके नेता को क्यों ख़त्म करना चाहते हो? उसके नेता को क्यों ख़त्म करना चाहते हो? वजह पता चले। चुनाव लड़ेंगे, आप मुझे क्यों नहीं लड़ाओगे? मुझे वजह वजह बताइए कि मुझे क्यों नहीं लड़ाओगे आप? हम बार बार कह रहा हूँ कि हम हमारी हर गांव में अपनी पार्टी है मेरी, हर गांव में मेरा ओवरनाइट वोट ट्रांसफ़र होकर के जहाँ जहाँ मैं वहाँ रहा वहाँ चला गया। तो ये बात तो आदमी को समझनी चाहिए, पार्टियों को भी समझनी चाहिए। और अगर नहीं समझेंगे तो लोग समझा देंगे, अगर नहीं समझेंगे तो लोग समझा देंगे। आप किसी एक समाज को केवल वोट की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं।
ये थे हमारे साथ इमरान मसूद। बड़ी बेबाकी से इन्होंने साफ बात रखी। इन्होंने कहा कि अगर किसी चुनाव के साथ में, किसी पार्टी के साथ में इनकी बात हो जाती है तो बहुत बढ़िया, अगर नहीं भी हो पाती है तो ये चुनाव सहारनपुर से ही लड़ेंगे, ये डिसाइडेड है, और सहारनपुर से निर्दलीय लड़ेंगे। अनिल भारद्वाज, सहारनपुर, UP Tak.